Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे साधारण ब्याज के प्रश्नों की। आज का टॉपिक रहेगा दोस्तों हमारा साधारण ब्याज। देखिए मैंने यहाँ पर कुछ रूल्स लिख दिए हैं, कुछ ट्रिक्स लिख दिए हैं, उन्हें आप ठीक से समझ लीजिए। देखिए साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन इंटू दर इंटू समय डिवाइड में रहता है हंड्रेड। ये फॉर्मूला सभी को पता है, इसी फॉर्मूले से सब लोग सवाल को सॉल्व करते हैं। अब देखिए यहाँ पर हंड्रेड आ रहा है, ये क्यों आता है? ये हंड्रेड यहाँ पर इसलिए आता है क्योंकि यहाँ पर दर प्रतिशत में होती है, और देखिए जब भी कोई चीज़ प्रतिशत में होती है तो क्या आता है, हंड्रेड आता है। इसलिए यहाँ पर नीचे ये हंड्रेड आता है क्योंकि दर यहाँ पर प्रतिशत में दी जाती है। तो साधारण ब्याज का ये सिंपल फॉर्मूला है जो काफ़ी समय पहले इस पर सवाल आते थे, लेकिन मैं आज के समय की बात करूँ तो इस पर सवाल बहुत कम आते हैं। आपसे पूछा जाता है मूलधन निकालिए, दर निकालिए और समय निकालिए। तो इसमें आपको क्या करना है, हमेशा जो ब्याज है वो हमेशा ऊपर रखना है, इंटू हंड्रेड कर देना है। ये वाला जो हंड्रेड रहेगा ये ऊपर आएगा और जो ब्याज रहेगी वो ऊपर आएगी। हमेशा याद रखना, मूलधन निकालेंगे, दर निकालेंगे, चाहे समय निकालेंगे, ब्याज इंटू हंड्रेड हमेशा ऊपर आएगा और जो बचेगा वो नीचे आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे मूलधन पूछा गया है तो ब्याज इंटू हंड्रेड ऊपर आ जाएगी, तो दर और समय बचेगा ये आपको नीचे आ जाएगा। दर पूछा जाएगा तो ब्याज इंटू हंड्रेड हमेशा ऊपर आएगा, मूलधन और समय बचेगा ये नीचे आ जाएगा। यदि समय पूछा गया है तो ब्याज इंटू हंड्रेड ऊपर आएगा और मूलधन इंटू दर बचेगा तो ये नीचे आ जाएगा। तो ट्रिक ये है आपकी दोस्तों, या आपसे मूलधन पूछा जाए, चाहे दर पूछा जाए, समय पूछा जाए, आपको ब्याज इंटू हंड्रेड हमेशा ऊपर लेना है और जो बचेगा उसे आप नीचे रख दीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो साधारण ब्याज निकालने का क्वेश्चन पूछा जाता है तो इस ट्रिक से निकालेंगे, वो भी मैं बताऊंगा, और जब इससे पूछा जाएगा तो वो भी मैं बताऊंगा कैसे निकालेंगे। लेकिन आप इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिए, जब आपका समय, आपका जो समय है वो वर्ष में होना चाहिए और जो भिन्न है वो साधारण होनी चाहिए। और देखिए आपको क्वेश्चन कभी-कभी ज़रूरी नहीं है वर्ष में ही दिया जाएगा, कभी-कभी दिन में भी दिया जाता है, महीने में भी दिया जाता है, छः महीने सात महीने ऐसे भी दिया जाता है। तो आपको जब दिन दिया जाएगा तो तीन सौ पैंसठ से भाग करना है और वर्ष दिया जाएगा तो बारह से डिवाइड करना है। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। यदि दिन दिया जाएगा तो तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करेंगे, वर्ष दिया जाएगा तो बारह से डिवाइड करेंगे, समय आपका वर्ष में कन्वर्ट करना है। ठीक है दोस्तों, तो दिन से पूछा जाएगा तो वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, तीन सौ पैंसठ से डिवाइड। महीने दिया जाएगा तो वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, बारह से डिवाइड करेंगे। और भिन्न आपकी हमेशा साधारण होनी चाहिए, ये आप याद रखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी ट्रिक, छोटे से फॉर्मूले आपको याद हो चुके होंगे। ब्याज इंटू हंड्रेड हमेशा ऊपर रखना है और जो बचेगा उसे नीचे रख देंगे। ठीक है दोस्तों, आप देख लेते हैं क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया पाँच हज़ार रुपये का बीस प्रतिशत की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज कर ज्ञात करें। तो देखिए साधारण ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या है, अभी मैंने ऊपर लिख रखा था, मैं फिर से लिख देता हूँ। साधारण ब्याज का फॉर्मूला यहाँ पर दे रखा है, मूलधन मूलधन इंटू दर इंटू समय दे रखा है। डिवाइड में क्या लेना है दोस्तों आपको हंड्रेड, डिवाइड में आपको हंड्रेड लेना है। ठीक है दोस्तों, देखिए मूलधन आपको कितना दे रखा है पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार ले लेंगे। मूलधन आपको देखिए पाँच हज़ार दे रखा है तो पाँच हज़ार इंटू दर कितनी है बीस परसेंट है तो बीस ले लेंगे। और समय कितना दे रखा है, समय दे रखा है दोस्तों आपको तीन, तो तीन ले लेंगे। समय कितना दे रखा है दोस्तों आपको तीन वर्ष का तीन ले लिया। डिवाइड में रखना आपको हंड्रेड। अब देखिए यहाँ दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए पाँच का मल्टीप्लाई दो में करेंगे, पाँच दूनी कितना हो जाएगा दस, और दो जीरो हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा एक हज़ार। तो एक हज़ार का मल्टीप्लाई तीन में करेंगे तो कितना हो जाएगा तीन हज़ार हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा तीन हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, आपकी साधारण ब्याज क्या होगी, साधारण ब्याज होगी तीन हज़ार रुपये। पाँच हज़ार रुपये का बीस परसेंट की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज क्या होगा तीन हज़ार रुपये होगा। तो साधारण ब्याज निकालने का ये सिंपल सा फॉर्मूला है, आपको याद हो चुका होगा। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो इस तरीके से आप क्वेश्चन बड़ी आसानी से निकाल देंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दस हज़ार रुपये का बीस प्रतिशत की दर से तिहत्तर दिन का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। तिहत्तर दिन का साधारण ब्याज पूछा है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए फॉर्मूला मैं नहीं लिखूंगा, आपको याद हो गया होगा। मूलधन कितना दे रखा है दोस्तों आपको दस हज़ार दे रखा है, तो मूलधन आप दस हज़ार ले लीजिए। ठीक है दोस्तों, मूलधन कितना ले लेंगे आप दस हज़ार ले लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दर कितना दे रखा है, दर दे रखी है आपको बीस, तो बीस ले लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इंटू क्या करेंगे, आपको दिन कितना दे रखा है, वर्ष में कन्वर्ट करना है इसे, दिन कितना दे रखा है आपको तिहत्तर, तो क्या करेंगे दोस्तों देखिए नीचे कितना आ जाएगा हंड्रेड आ जाएगा। तो अब आपको देखिए तिहत्तर दिन दे रखा है, तो इसको मैंने बताया था जब आपको दिन दे रखे हो तो इसे वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करेंगे। यदि महीने दिए जाते हैं तो बारह से डिवाइड करेंगे, दिन दिए जाएंगे तो तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करेंगे वर्ष में कन्वर्ट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो बात समझ में आ गई होगी। देखिए यहाँ पर तिहत्तर से तीन सौ पैंसठ कट जाएगा दोस्तों पाँच बारी, और देखिए दो जीरो से यहाँ पर ये दो जीरो कट जाएगा और ये पाँच से बीस कट जाएगा चार बारी। तो चार का मल्टीप्लाई सौ बचा है, सौ में करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, चार का मल्टीप्लाई जब सौ में करेंगे तो ये हो जाएगा आपका चार सौ। कितना हो जाएगा दोस्तों, चार सौ हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। क्या हो गया दोस्तों, आपका साधारण ब्याज कितना होगा, चार सौ रुपये होगा आपका साधारण ब्याज। तो बात उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपकी समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब मैं आपको बता देता हूं कौन-कौन से दिन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो देखिए तिहत्तर दिन, एक सौ छियालीस दिन, दो सौ उन्नीस दिन, दो सौ बानवे दिन और तीन सौ पैंसठ दिन, ये आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तिहत्तर से कट जाता है पाँच बारी, एक सौ छियालीस से चार बारी, दो सौ उन्नीस से तीन बारी यहाँ पर पूछा जाता है। ये वाले दिन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। तिहत्तर दिन, एक सौ छियालीस दिन, दो सौ उन्नीस दिन, दो सौ बानवे दिन, तीन सौ पैंसठ दिन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपको करना क्या होगा, बस डिवाइड दे दीजिए तीन सौ पैंसठ से। जितने भी दिन आपसे पूछा जाए, यदि यहाँ पर तिहत्तर की जगह एक सौ छियालीस पूछा जाता तो एक सौ छियालीस में क्या करते, तीन सौ पैंसठ का डिवाइड देते। दिन दिए जाएंगे तो तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करना है, महीने दिया जाएगा तो बारह से डिवाइड करना है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन दोस्तों आपकी समझ में आ रहे होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक लाइक कर दीजिए। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन दे रखा है नौ हज़ार रुपये का बारह प्रतिशत की दर से तीन महीने का साधारण ब्याज क्या होगा। ठीक है दोस्तों, साधारण ब्याज आपसे पूछा गया है तो फॉर्मूला दोस्तों आपको साधारण ब्याज का पता है। सबसे पहले क्या रखेंगे, मूलधन। मूलधन कितना आपको नौ हज़ार रुपये मूलधन है, दर दे रखी है कितनी बारह, मल्टीप्लाई में महीने दे रखे हैं आपको तीन। ठीक है दोस्तों, तो नीचे क्या लेना है, हंड्रेड लेना है। और देखिए जब महीने दे रखे हैं, जब आपको महीने दिए हैं तो बारह से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे, दिन दिए हैं तो तीन सौ पैंसठ से। यदि वर्ष दिया जाता तो कुछ भी हमें नहीं करना होता, सीधा वर्ष लिख के आपका आंसर आ जाता। महीने दिया है तो बारह से डिवाइड करेंगे, दिन दिया है तो तीन सौ पैंसठ से। अब इसे सॉल्व कर लीजिए। देखिए यहाँ पर ये बारह से बारह कट जाएगा सिंपल, यहाँ दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे और यहाँ पर बचेगा आपका नौ और तीन, तो नौ का मल्टीप्लाई कर देंगे तीन से, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा आपका, नौ तिया कितना हो जाएगा सत्ताईस, और एक ये जीरो आ जाएगा तो दो सौ सत्तर, यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर। तो साधारण ब्याज क्या होगा, नौ हज़ार रुपये का बारह प्रतिशत की दर से साधारण ब्याज क्या होगा, दो सौ सत्तर रुपये होगा तीन महीने का। कितने दिन का, तीन महीने का निकालने के लिए दे दिया जाए तो बड़ी आसानी से आप उसे निकाल, तीन महीने का हो, चार महीने का हो, तिहत्तर दिन का, एक सौ छियालीस दिन का, पाँच महीने का, छः महीने का, तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, आप इस ट्रिक से बड़ी आसानी से निकाल लेंगे। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका पाँच हज़ार रुपये का कितने प्रतिशत की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज तीन हज़ार रुपये होगा। ठीक है दोस्तों, देखिए हमने आपको साधारण ब्याज के क्वेश्चन बता दिए हैं कैसे निकालने हैं, लेकिन हमने आपको बताया था दर पूछा जाए, समय पूछा जाए, मूलधन पूछा जाए तो उसे आप कैसे सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, ब्याज इंटू हंड्रेड हमेशा ऊपर रखना होगा। यही हमने आपको बताया था, दर में भी, मूलधन में भी और समय भी क्या बताया था, ब्याज इंटू हंड्रेड हमेशा आपको ऊपर रखना होगा। तो आपसे पूछा क्या गया कितने प्रतिशत की दर से, तो आपको इसमें पूछा क्या गया, दर पूछी गई है। क्या पूछा गया दोस्तों, दर पूछी गई है कितने प्रतिशत की दर से। तो क्या करेंगे, वही ट्रिक है, साधारण ब्याज मतलब जो ब्याज है उसे ऊपर रखना है, इंटू हंड्रेड कर देना है। डिवाइड में क्या करेंगे, डिवाइड में जो बचा है उसे रख देंगे। तो बचा क्या दोस्तों आपका, मूलधन इंटू समय, यही तो बचा, मूलधन और समय बचा, इसे नीचे रख देना है। अब देखिए इसे सॉल्व कैसे करेंगे, ब्याज कितना दिया गया है दोस्तों आपको, इसमें ब्याज दे रखा है, तो ब्याज आपको कितना दे रखा है, ब्याज दे रखा है आपको तीन हज़ार। ब्याज कितना दे रखा है दोस्तों, आपको दे रखा है ब्याज तीन हज़ार, तो यहाँ पर तीन हज़ार लिख लेंगे, लिख लिया, मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देना है। डिवाइड में देखिए मूलधन आपको कितना दे रखा है पाँच हज़ार, तो पाँच हज़ार कर देना है।
समय कितना दे रखा है? देखिए समय आपको कितना दे रखा है, तीन वर्ष का, तो तीन लिख देंगे। बहुत सिंपल है दोस्तों। देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, तीन जीरो से यहाँ तीन चला जाएगा और इस तीन से यहाँ तीन चला जाएगा और पाँच से जब हंड्रेड को काटेंगे तो कितनी बारी चला जाएगा, ये चला जाएगा दोस्तों बीस बारी। तो आपको देखिए पूछा क्या गया, कितने प्रतिशत की दर से, तो बीस प्रतिशत की दर से, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो पाँच से बीस दस सौ कितनी बारी कटेगा, बीस बारी कटेगा। तो कितने प्रतिशत की दर से तीन हज़ार रुपये हो जाएगा, तो बीस परसेंट की दर से तीन हज़ार रुपये हो जाएगा। यही दोस्तों आपका आंसर हो गया। तो आपको ये भी समझ में आ गया होगा, यदि आपसे दर पूछा जाए, समय पूछा जाए या मूलधन पूछा जाए तो आप बड़ी आसानी से इन क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सी धनराशि है जिसका पाँच प्रतिशत की दर से छः वर्ष का साधारण ब्याज अठारह सौ रुपये होगा? वह कौन सी राशि है, इसका मतलब मूलधन पूछा गया है दोस्तों। क्या पूछा गया है? मूलधन आपसे पूछा गया दोस्तों। मूलधन बराबर कितना होगा? ब्याज इंटू हंड्रेड हमेशा आपको ऊपर लेना है। यही दोस्तों आपकी ट्रिक है, ब्याज इंटू हंड्रेड आपको क्या करना है, ऊपर लेना है। बचेगा क्या, दर बचेगी उसे नीचे ले लेंगे और समय बचेगा उसे भी आप नीचे ले लीजिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ब्याज कितना दे रखा है, ब्याज दे रखा है आपको अठारह सौ रुपये, तो यहाँ पर आप अठारह सौ लिख दीजिए सिंपल, मल्टीप्लाई में हंड्रेड लिख दीजिए सिंपल। दर कितनी दी गई है, पाँच की दर दी गई है, तो पाँच आप नीचे लिख लीजिए सिंपल। समय कितना दे गया, छः वर्ष का, तो छः सिंपल लिख दीजिए। अब देखिए छः से से काट दीजिए, छः तिहाई अठारह हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा तीन सौ। ठीक है दोस्तों, पाँच से काट दीजिए सौ को कितनी बारी कटेगा, बीस बारी कटेगा सिंपल। तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा और एक दो तीन ये जीरो जुड़ जाएंगे, मल्टीप्लाई में जीरो जुड़ जाते हैं, तो ये कितना हो गया दोस्तों छः हज़ार। तो आपसे क्या पूछा गया था, वह कौन सी धनराशि है, मतलब मूलधन आपसे पूछा गया है। क्या पूछा गया, मूलधन। तो मूलधन कितना आपका दोस्तों छः हज़ार रुपये, यही हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर। मूलधन निकल के आया आपका छः हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, तो मूलधन, समय, दर कुछ भी पूछा जाए, साधारण ब्याज पूछा जाए, आप उसे चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। अब देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, आठ हज़ार रुपये का दस परसेंट की दर से कितने समय में नौ हज़ार छः सौ रुपये हो जाएंगे? पूछा गया कितने समय में, तो समय निकालना है दोस्तों, कितने समय में हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इसके हमें फॉर्मूला वही होता है, ब्याज इंटू समय, क्या ब्याज इंटू हंड्रेड ऊपर रहेगा और डिवाइड में दोस्तों क्या रहेगा, डिवाइड में रहेगा जो बचेगा वो नीचे रहेगा, तो मूलधन बचेगा वो नीचे रहेगा, इंटू दर बचेगी वो भी आपकी नीचे रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को आप पहले ठीक से समझ लीजिए। आठ हज़ार रुपये का दस परसेंट की दर से कितने समय में नौ हज़ार छः सौ रुपये हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये आठ हज़ार रुपये आपका मूलधन दे रखा है, कितने समय में ये मूलधन नौ हज़ार छः सौ रुपये हो जाएगा। ठीक है, ये नहीं पता कितने समय में हो जाएगा, समय निकालना है, क्या हो जाएगा नौ हज़ार छः सौ। तो इसका मतलब ये क्या है, ये दोस्तों आपका क्या है, मिश्र धन है। ये दोस्तों आपका क्या है, मिश्र धन है, है कि नहीं मिश्र धन, क्योंकि साधारण ब्याज भी आपका इसी में मिक्स हो रहा है। साधारण ब्याज क्वेश्चन में कहीं नहीं दिया गया, साधारण ब्याज भी आपका इसी में मिक्स हो रहा है। तो देखिए आपका मूलधन कितना है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, मूलधन है दोस्तों आपका, यहाँ पर लिख देते हैं, मूलधन है आपका आठ हज़ार रुपये, आठ हज़ार है आपका मूलधन और मिश्र धन आपका कितना है? देखिए मिश्र धन आपका कितना है, मिश्र धन है आपका नौ हज़ार छः सौ। मिश्र धन है दोस्तों आपका नौ हज़ार छः सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, तो देखिए मूलधन है आपका आठ हज़ार, मिश्र धन आपका छः हज़ार, तो आपका साधारण ब्याज कितना हुआ? साधारण ब्याज हुआ दोस्तों आपका सोलह सौ रुपये। देखिए मूलधन में सोलह सौ रुपये ब्याज का मिलेगा तभी तो नौ हज़ार छः सौ रुपये हो जाएगा मिश्र धन। मिश्र धन में हमेशा मूलधन और प्लस ब्याज दोनों होते हैं। मिश्र धन में क्या होता है दोस्तों, मूलधन मिला के और ब्याज मिला के मिश्र धन हमारा होता है। तो मूलधन और ब्याज देखिए ये क्या है हमारी, ये है हमारी ब्याज। ठीक है दोस्तों, ये हमारी ब्याज है। तो मूलधन प्लस ब्याज को ही हम मिश्र धन बोलते हैं, मूलधन प्लस ब्याज को मिश्र धन बोलते हैं। तो मूलधन हमारा अलग हो गया आठ हज़ार रुपये, टोटल मिश्र धन आपका नौ हज़ार छः सौ, तो ब्याज कितना होगा? सोलह सौ रुपये होगा। आठ हज़ार में सोलह सौ रुपये ब्याज के जोड़ेंगे तभी तो नौ हज़ार छः सौ होगा। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। तो देखिए कितना होगा, ब्याज कितना दे रखा है आपको, ब्याज निकल के आपका सोलह सौ रुपये, तो सोलह रख देंगे, सोलह सौ मल्टीप्लाई हंड्रेड से कर देंगे, डिवाइड में दोस्तों मूलधन आपका कितना है, आठ हज़ार रुपये मूलधन है तो आठ हज़ार रख देंगे। और देखिए दर कितनी दे रखी है, दस की आपकी दर दे रखी है, तो आप नीचे दस लिख दीजिए। ठीक है दोस्तों, आप देखिए एक दो से एक दो जीरो कट जाएंगे, इस जीरो से ये वाला जीरो कट जाएगा, इस जीरो से ये वाला जीरो कट जाएगा, आठ दूनी कितना हो जाएगा सोलह, सब कट गया, बचा कितने आपके पास, दो बचा। तो आपसे समय पूछा गया है, वर्ष पूछा गया है, तो कितने समय लगेगा, दो वर्ष का समय लगेगा। आपसे पूछा गया आठ हज़ार रुपये का दस परसेंट की दर से कितने समय में नौ हज़ार छः सौ रुपये हो जाएंगे, तो कितने समय में हो जाएंगे दोस्तों, दो वर्ष में हो जाएंगे। यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन दोस्तों आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। यदि अभी भी कोई डाउट रह गया है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। आप देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कितने प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष का ब्याज मूलधन का तीन बटा पाँच गुना होगा। दोस्तों हमने आपको शुरू में बताया था भिन्न क्या होना चाहिए, भिन्न होना चाहिए साधारण। तो यहाँ आपको, आपको जो भिन्न दे रखी है ये साधारण भिन्न है, तीन बटे पाँच गुना दे रखा है, ये आपकी दोस्तों साधारण भिन्न है। ठीक है, आपको करना क्या होगा, देखिए आपको समय दे रखा है, समय कितना दे रखा है, दो वर्ष का। देखिए समय कितना दे रखा है आपको यहाँ पर लिख देता हूँ, समय दे रखा है दोस्तों आपको दो वर्ष। ठीक है दोस्तों, अब ब्याज और मूलधन आप समझेंगे, दो वर्ष का तो समय, ब्याज और मूलधन का क्या दे रखा है आपको, भिन्न दे रखा है, तो ब्याज, ब्याज और मूलधन दे रखा है ना आपको दोस्तों, यहाँ लिख लेते हैं। ब्याज और मूलधन कितना दे रखा है, तीन बटे पाँच। देखिए जब इसे रेशियो में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होता है, जो पहले वाला दे रखा होता है उसका ऊपर वाला अनुपात होता है और जो बाद वाला दे रखा होता है उसका नीचे वाला अनुपात होता है। बात समझ में आ गई होगी दोस्तों। देखिए जैसे कि मान लीजिए दे दिया जाए आपको ए और बी दे दिया जाता है और तीन बटे पाँच दे दिया जाता है, तो ए का अनुपात दोस्तों कितना होता है, तीन होता है, और बी का अनुपात कितना होता है, बी का अनुपात पाँच होता है। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई होगी। जब आपको ए बी बराबर ए बी बराबर कितना दे रखा है, ए अनुपात बी बराबर दे रखा होता है तीन बटे पाँच, तो ए का अनुपात क्या होता है, तीन होता है, बी का अनुपात क्या होता है, पाँच होता है। उसी तरह से पहले वाले का अनुपात पहला होगा, बाद वाले का अनुपात नीचे वाला होगा, पहले वाले का अनुपात पहला होगा, बाद वाले का नीचे वाला होगा, ऐसा ही तो होता है। तो आपको देखिए ब्याज का अनुपात कितना हो गया, तीन हो गया, और मूलधन का अनुपात कितना हो जाएगा दोस्तों, पाँच हो जाएगा। मूलधन का अनुपात कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो देखिए इसे कैसे सॉल्व करना है, आपसे पूछा क्या गया क्वेश्चन में, पूछा गया है दर से, साधारण ब्याज की दर से, तो कितने प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से, तो आपको दर निकालनी है। तो दर बराबर क्या होता है, ब्याज इंटू हंड्रेड आपको हमेशा ऊपर लेना है, ब्याज इंटू हंड्रेड क्या करेंगे, ऊपर लेंगे, डिवाइड में क्या बचेगा, मूलधन बचेगा तो मूलधन ले लेंगे, इंटू समय बचेगा तो समय ले लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ब्याज कितनी दे रखी है आपको, आपको ब्याज, ब्याज दे रखी है दोस्तों तीन, तो तीन लिख लेंगे, तीन डिवाइड में हंड्रेड लिख लेंगे, डिवाइड में मूलधन कितना दे रखा, मूलधन दे रखा दोस्तों आपको पाँच, तो पाँच लिख लेंगे, मल्टीप्लाई में समय कितना दे रखा है, दो वर्ष का, तो दो ले लेंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए पाँच से ये कितनी बारी कट जाएगा, बीस बारी कट जाएगा, और दो से ये बीस कितनी बारी कट जाएगा, दस बारी कटेगा। तो तीन और दस बचे तो तीन का मल्टीप्लाई दस से कर दीजिए, कितना हो जाएगा, तीन धाम में तीस हो जाएगा। तो कितने प्रतिशत की दर से, तीस प्रतिशत की दर से पूछे, तीस प्रतिशत की दर से क्या हो जाएगा आपका दो वर्ष का ब्याज और मूलधन तीन बट्टे पाँच गुना होगा। दोस्तों आपको साधारण भिन्न में आपको मूलधन और ब्याज दे रखा है, तो जो पहले वाला दे रखा होगा उसका ऊपर वाला अनुपात होगा, जो बाद वाला दे रखा है उसका नीचे वाला होगा। तो ब्याज का हो गया तीन, मूलधन का हो गया पाँच। जैसे आपको अनुपात वाले में दे रखा होता है, ए का दे रखा था तीन और पी का दे रखा होता है पाँच। तो आप क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। दोस्तों यदि अभी भी कोई डाउट रह गया है तो हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछना। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए। दोस्तों धन्यवाद।